आज़ो बिल्लाहिमिन श्यत्वान रहजीम बिस्मिल्लाहिर रौख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों उमीद है आप लोग खेरियत से होंगे और मेरे चैनल विर्चुल स्टूडन्ट रपोर्ट सर्विस इस से काफी कुछ सीख रहे होंगे दोस्तों इस असाइन्मेंट कि प्रोग्रामिंग जो हमारी अफाइन्मेंट नंबर 2 आई हुई है उस हवाले से आज की मेरी वीडियो है अफाइन्मेंट शुरू करने से पहले मैं आओ को बताता चलों कि मेरी जितने भी वीडियोज होती हैं वो फिरफ आपको एक आइडिया देने के लिए होती हैं कि आपने उस अफ़ाइन्मेंट को सॉल्व कैसे करना है बहुत सारे स्टूलेंट ऐसे ही करते हैं कि वो सीम एविटिव कापी कर लेते हैं और फिर हमारे तो जह मार्क्स नहीं आए तो आप लोग फिरफ इससे आइडिया गेट किया करें और फिर अपनी असाइन्मेंट खुद बनाया करें और साथ ही साथ मैं ये भी गुजारिश कर आप लोगों को मिल सके और आप मेरी वीडियो से सीख सके तो चलिए हम लोग देखते हैं कि हमारी इससाइन्मेंट की रिक्वाइर्मेंट किया हैं इसमें दिया हुए राइटा मैनियो बेस्ट सिफ्टम इन C++ दैट विल टेक इंटू इन्पुट फ्रम यूजर फॉलोवि रेसलिए उसलिए जिंट विल इस आपके यूजर्म है और ये वाले अपरेशन फाफ तीर्ण वेली आपके डिरए Boost प्रियोजर टीरेसओ उसल्डे मैंट स्वाडिव्री आपहल्र् गव्री लिया पंटिप्ले स्ञ है पल्र्स टीडियोजव को ग्रियों वीडिय नीर्ण प्रोग्राम बनाना है, जब हम एक दबाएं, तो एंटर वो वैल्यूस करवाए दे, आरे की तो या दबाएं, तो वो हमें सारी वैल्यूस दिखादे, रीड करवा दे, तीन जब दबाएं, तो वो आरे एलिमन्ट को रिवरस उटर में लिगादे, जब हम चार दबाएं तो वो हमें वो वेल्यूस दिखाए जो तीन के साथ तक्सीम हो सकती है और पांच दबाएं तो वो हमें उन सारी वेल्यूस का सम दिखा दे और जब छे दबाएं तो वो उस प्रोग्राम से एग्जिट हो जाए बाहरा जाए solution कुछ instruction है जो use switch statement for menu-based system हम switch statement use कर सकते हैं you have two pointer for option 2345 के हम 2345 के लिए जो है options के लिए हम pointer फीज़ कर सकते हैं you can use user-defined function for each of the task mentioned above manage your code तो वो function कौन से हैं जी वो function है to enter value in array तो हमने get value का एक function use करना है आगे है to read an array element तो उसके लिए display array का function use करना है to show array element in reverse order तो हमने reverse array का एक function use करना है to show array element which are multiply of 3 वो हमने multiply of 3 का function use करना है to show sum of all elements तो हमने sum of element का function use करना है साथ एक और बात भी दियो ही है if user choose an option other than one अगर कोई user जो है वो 2, 3, 4 आकर press करता है for the first time when array is empty so the user will get a message array is empty first enter data in array as shown in sample screen out इसके बाद हमें कुछ screen out यह है दोस्तों हमारी इस assignment की requirement इसको solve करने के लिए मैं सबसे पहले आपको step by step इसका सारा code समझाऊंगा और फिर वह सारे का सारा आपको dev c++ के अंदर code करके और उसकी output भी दिखाऊंगा और यह सारा मैं आपको step by step मतलब यह एक एक element आपको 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 आस्पाद बी बितादा चलूंगा कि आपने अपनी अफाइनमेंट जो है वो कैसे इसको चेंज भी कर सकते हो क्योंकि जब मेरी वीडियो देख लेते हैं लोग तो फिर उन्हें बार बार यही में फाइल आ रहे हो तो हैंकि फ़र हमारे प्रोग्राम में यह अरर आ गया यह अरर आ गया और हम अपनी अफाइनमेंट के चेंज करें तो आपने फेम एविटिफ नहीं भेजनी बिल्के आप मैं पॉइंटाइट फाथ-फाथ करता जाओंगा कि आप कौन-कौन फी जगों पे चेंज करके अपनी अफाइनमेंट बना सकते हो बना सकते हैं, फीलिफ्य जगों बहुत हैं, यह अ अपनी आप पिकिल्द में लिखा अपर आप टापिकित हैं यह तीन फाइल तो ऐसी हैं जो आपने हर हाल में इंकलूड करती हैं और इन में कोई changes की भी जरूरत नहीं है और यूजर डिफाइन function declaration अमने सबसे पहले यूजर डिफाइन function डेकलियर कर दीया है जो हमें यहां पे उसने बताया कि array को आप enter करवाने के लिए get value, read करवाने के लिए display और reverse order के लिए reverse array और multiply of 3 वाले multiply of 3 और sum of element वाले देखना है वो sum of element का function यूज़ करना है तो यहां पे मैंने wild होगी उसके return type, get value वो ही function है वाइड reverse array, वाइड display array, वाइड multiply of 3 और वाइड sum of element और आगे वही function वाले ब्रैकेट और semicolon आ गया हर जो line हमारी complete हो रही है उसके end पे semicolon लगाना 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 है तो आपने इन function को change नहीं करना है बलके fame additive ही लिख लेना है आगे आगे जी array for storing 5 elements which you will enter int array और 5 हमने ले लिया है तो यहां पे आप चेंड कर सकते हो array का नाम जो है array 2 array 3 array 4 array 5 कुछ भी रख सकते हो और आगे जहां पे आपने जाके यह array यूज करनी है वहां पे वही नाम यूज करना है जो आप यहां पे array के लिए declare कर दोगे अगर आप array 3 डिक्लेयर करते हो या array A डिक्लेयर कर देते हो तो आगे भी जाके आपने वही नाम मतलब यूज करना है जो यहां पे आप डिक्लेयर कर दोगे next main शुरू होगा जी main के अंदर सबसे पहले जो है मैंने दो वेरियेबल लिया है एक करेक्टर टाइप के दोनों है जी चार इंपुट और चार येफ ये मैंने किस लिये लिये हैं इंपुट वाला तो है जी यूजर फे इंपुट लेने के लिए के यूजर जो है जो 1,2,3,4,5,6 प्रेस करेगा तो वो भी किसी एक टोक्री के अंदर मतलब स्टोर होना चाहिए उसके लिए एक वेरियेबल किस दूरत है और वो मैंने इंपुट ले लिया और येफ नो अगर यूजर को यूजर को यूजर कर लेता है उसके बाद प्रोक्राम को तुबारा मतलब री डारेक्ट करने के लिए वो येफ या नो करवान या येफ की जगा पे कोई आप और ओके रखने ठीक है जी तो ये वेरियेबल के नाम भी आपने चेंज करने है वेन यू आर प्रिपेरिंग यूर अफाइनमेंट जब आप अपनी अफाइनमेंट आगे जी मैंने एक डू लिया है डू वाइल लूप लिया है डू वाइल कोई हमारा एक काम हो रहा है जब तक एक कंडिशन तु रहती है तो इस nervesक्रिया हमने डू वाइल लूप यू किया है कै डू ये करते रहो वाइल जब तक यह होता रही मतलब य जब तक होता रहे तो यह वाला function repet कर दो अब यह वाला जो मनने फारे कर वारा code लिखा यह भी आपका FeeMavative लिखा जाएगा क्योंकि यह फारी जीवें जो हैं आपको स्क्रीम के ओपर डिस्प्ले करवाई जा रही है और जो डिस्प्ले करवाने के लिए कोड होता है वो FeeOut और जो यूजर फे इंपुट लेने के लिए होता है वो FeeIn होता है तो FeeOut प्रेफ वन एंटर वैल्यो इन एन एरे और फ्लैश एन जो है वो हमें नियू लाइन पर जाने के लिए FeeOut प्रेफ 2 to read an element of array FeeOut प्रेफ 3 to show array element in reverse order फिर फ्लैश एन आ गया FeeOut प्रेफ 4 to show array elements which are multiply of 3 और FeeOut प्रेफ 5 to show some of all the elements और फ्लैश एन आ गया FeeOut प्रेफ 6 to exit यह फिर यहां पर flash एन आ गया FeeOut एंटर यूर च्वाइफ यह फी में एविटिव लिखे जाएंगे और जब यह वाला जो यहां पर मैंने एक छोटा फ़ा डिस्प्लै दिखाया इस code के नतीजे में फिरस यह वाला जो है डिस्प्लै हो जाएगा हमरे पास screen के उपर अब यहां पर और यहां पर enter your choice तो यहां पर जो Fee In करवा रहे हैं और Input लिखा हो है तो अब देखें यहां भी Input है यहां भी Input है तो अब जब यहां पर यूजर लिखेंगे तो यहां पर यूजर वैल्यू लिख लें अब यहां पर यहां पर यहां पर जी केस वन है Get Value का function है Get Value का function हम Already उपर अब डिकलियर कर चुके हैं जब भी यह function काल होगा तो उसके नतीचे में वह Get Value जो function हमने उपर डिकलियर के उसके जब हम detfinition करेंगे तो वो मैं आपको बता दूँगा क्या का उसके बाद ब्रेक है अगर ये वाला function कॉल होता है तो उसके बाद ब्रेक मतलब आगे के जितने भी switch केशीव हैं वो ना चलें उसके बाद case 2 है जी डिस्ट्ले अरे अगर यूजर ने 2 प्रेस किया है और तो वो उसको यूजर के element डिस्प्ले करवा देगा और उसके बाद ब्रेक case 3 है जी reverse अगर यूजर 3 एंटर कर देता है input field के अंदर तो वो उसको reverse order के अंदर array दिखाएगा जैसे यहां पे भी मैंने यह code छोटे छोटे लगाए हुए यह read करने के लिए है फिर डिस्प्ले करने के लिए यह show reverse order के लिए है तो यह वाला जो है वो sum के लिए है अब यहां पे case 4 है multiply of 3 यह भी हमने एक function call किया और यह call होता है उसके बाद फिर break लग जाती है आगे अगर उपर वाले 3 call नहीं होते है तो फिर यह चोथा call होता है फिर आगे लिए call नहीं होंगे इस तरह पांचवां case है sum of element फिर break है 6 number case है फिर break है ठीक है और इसके अंदर हमने default डाल दिया default क्या है जी please enter a valid choice अगर कोई user जो है वो आके 7 प्रेस कर देता है which is not included in our menu then the error message will be displayed to the user with this please enter a valid choice के आप एक valid choice मतलब जो ओपर menu के अंदर item शामिल किये गा है फिरस उन में से आप एक input कर सकते हो अब उसके अंदर भी हमने condition लगा दिया जी if input not equal to 6 के अगर जो हमारी input है वो 1, 2, 3, 4, 5, 6 अगर 6 के not equal है मतलब 7 है, 8 है यह fix के equal नहीं है तो फिर वो क्या करे see out, do you want to continue press yes, for yes और end l, see in यहाँ पे हमने yes करवा दिया अब हमने main के अंदर एक variable all declare किया था yes जिसको मैंने का था कि आपने change कर सकते हो okay लिख सकते हो या लिख सकते हो ठीक है तो जो आप वहाँ पे variable declare करोगे वो यहाँ पे आपने लिखना है see out end l लगा दिया है curly bracket बंद if की और फिर while के अंदर आपने लिखना है yes equals y अगर यहाँ पे okay equals y लिख देते हो ओ भी लिख सकते हो ठीक है जी तो यह आप यहाँ पे change कर सकते हो और उपर भी यहाँ पे change करना तो यह फिर हमारा जो while वाला portion है वो बार बार repeat होता रहेगा next है जी हमने उपर जितने भी function declare किये थे उनके definition का time हमने उनको void get value get value का जो function है वो क्या करेगा see out enter the data in an array हमने array के अंदर data यहां पे भी हमने एक लूप चलाया क्यूंके हमने पांच values एंटर करनी है तो फॉर का लूप हमने यूज के एंट i एक variable declare के i के value हमने 0 रोके और i not less than not equal to 4 और i++ के i के जो value हो इस टाइम एक increment होती जाएगा c out enter the value c in हमने array करवा दी और array i लिक दिया i जो हमने variable यहां पे लिए है तो यहां पे i की जगह पे भी आप variable चेंज कर सकते हो x by z भी ले सकते हो और array यह वही array है जो हमने उपर element 5 की declare की थी और मैंने आपको बताया था कि array का जो वहां पे नाम रखना है वहां आपने यहां पे आके यूज करना है और उसके बाद v out element entered का message हमारे पाफ आ जाएगा और यह यहां पे function close हो गया इसी तरह हमारे एक और function था जी डिस्प्ले का डिस्प्ले के लिए भी हम लोग array ही यूज कर रहे थे क्योंके हमारे 5 element है और for loop लम ने लगा इंट i equal 0, i left and and equal to 4 और i plus plus यहां पे भी आप variable का नेम चेंज कर सकते हो but gotta remember के which name you have to use in there for variable name you must use that variable in that array name आपने वही same as it is array के name के अंदर array के अंदर भी वही variable एंटर करवाना है if array और array आगे जी वही array का name है जो हमने main के अंदर array declare की ती और equal equals 0 cout arrow is empty first enter data array अगर कोई user जो है वो case 2 हमारा 2 press करता है तो हमें ने यह message display करवाना है और break आगया एल्स और fill out array अगर array के अंदर कोई data मजूद है तो यहां पर fill out के पर यह हम array को display करवा रहे हैं तो array display हो जाएगी अगर वहां पर data कोई मजूद नहीं है तो फिर जो है वह हमें कहेगा array is empty first enter the data in array तो हमने data जो है वो enter करना है और इसी तरह fill out handle कर दिया यह new line में जाने के लिए code है अगे एक और function है जी white reverse array fill out show array element in reverse order और यहां पर हमने वो reverse order को show करने के लिए यह हमने reverse array का function यह बनाया for int i equals 4 और यहां पर reverse करने के लिए i equals 4 और i greater than and equal to zero और i minus minus के सबसे पहले वो इक value लेगा आए कि उसमें से minus 1 करेगा पर दूसरी फिर 3 इस तरह मतलब reverse दिखाएगा पहले हम i plus plus कर रहे थे इसके अंदर increment कर रहा था इसके अंदर decrement कर रहा है यह i equal 4 से value लेगा मतलब पर 3 पर 2 पर 1 पर इस तरह से इसकी भी condition है if array equal equal 0 अगर array के अंदर कुछ भी नहीं है तो फिर वहामें एक message display करवाएगा array is empty first of all you have to enter the data in array अगर array के अंदर data मजूद है तो अगर array के अंदर data मजूद है तो और array प्रिंट कर दे कर reverse order के अंदर fee out and l यह new line में जाने के लिए यह खत्म करने के लिए अगे एक और function है जी fee out यह multiply of 3 का है यह हमने कैसे use करना है for int equals 0 i left then and equal to 4 और i plus plus अब यहां पर हमने condition लगाए इस array के अंदर अगर element मजूद है तो वो उसको module of 3 ले के और equal zero of का result अगर zero आता है module लेने के बाद तो वो fee out array i both को display करवा दे और fee out and l हमने ले ले लाफ्ट एक function है जी void sum of element यह element का sum करने के लिए इसके हमें एक variable भी लेना पड़ेगा जिसके अंदर हम उस sum की value को store करेंगे तो int sum equal zero और यह हमने इसको locally declare किया ठीक है जी, fee out sum of all element और इसके अंदर भी एक loop है for int i equals zero i left and and equal to 4 और i plus plus sum plus equals array array के जो value है वो सारी plus और fee out sum यह हम यहां पर display करवाज़े एंडल यह new line में जाने पर दोस्तों यह थी हमारी assignment और मैं अब आपको यह सारी के सारी जैसे मैंने बताया था कि आपको live code भी करके दिखा देता हूं live code करने के लिए हम जो है वो हमारे पाफ जो dev fee plus plus का software है इसको open करेंगे इसको open करने के बाद यह सारी का सारा code जो आपने लिखा हुआ है इसको आप इसके अंदर लिखोगे मैंने already code लिखा है यही सारा एक file के अंदर रखा हुआ है यह सारे का सारा code मैंने यहां पर प्राजेक्ट के तौर पर यह file के तौर पर include कर लिए अब हम इस सारा code लिखने के बाद हम F10 का button प्रेस करेंगे यहां पर जो compile and run का है वो हम क्लिक करेंगे F10 मैंने प्रेस किया तो यह क्या रहा है जी compile करना है तो मैंने क्या रहा हूं जी yes compile कर दें तो यह compile होने के पाद हमारे सामने एक program आ गया जी अब इसमें देखें हमने एक condition लगाई थी कि अगर user जो है वो menu item से बाहर की कोई चीज़ एंटर करता है जैसे हमने 8 एंटर किया और मैं एंटर करता हूं अब देखें अभी तक मैंने array के अंदर कोई element store नहीं किया और मैं यह चाहता हूं कि two का button press कर देता हूं और मैं कहता हूं कि show me the array तो यह कहता है कि array is empty first enter the data in array कि हमने सबसे पहले जो है वो data enter करना array के अंदर फिर वह ही है do you want to continue मैं yes करता हूं जी फिर हम करेंगे जी इसमें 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 पर फिर वह ही है तो यह पांच element मैंने एंटर कर दी है जी आरे के अंदर यहां पर five element enter का message भी आ गया और फिर मैं वह पूछता है कि do you want to continue मैं कहता हूं जी yes we want to continue और फिर मैं इसे कहता हूं कि इनको read करके दिखाओ to press किया तो यह सारे element read हो गए 10 20 30 40 50 फिर वह पूछता है कि हम continue मैं कहता हूं जी yes फिर हम करेंगे जी इसमें three three जो है वोड़ी सार और में 10 20 30 40 50 एंटर किया तो सबसे पहले 50 40 30 20 और 10 आना चाहिए हमने three press किया तो हमारे पास वही 50 40 30 20 10 आ गया इसके बाद फिर हमने yes करने के लिए y प्रेस किया और फिर हमने four का button press किया four क्या करता है कि जो multiply three होगा three हमने लिए four करेंगे तो इसमें वो 30 बता रहा है कि तीस एक ऐसा element है जो तीन के साथ मतलो डिवाइड हो सकता है फिर हमने yes किया और फिर fifth number पे show the sum of element तो यह हमारे पास total जो बनते हैं वो हमारे पास बनते हैं जी 90 120 145 तो हम यहां पे five press किया तो यह हमारे पास sum देखें sum of all element 150 आगया जी आगे फिर मैं yes करता हूं yes करने के बाद six जो है वो इस प्रोग्राम से exit करने के लिए है तो हमने six press किया तो हम इस प्रोग्राम से exit हो जाएंगे ठीक है जी यह है दोस्तों हमारी assignment CF201 introduction to programming की मैंने आपको हर एक एक step और जहां जहां पर वो चेंजिव होती है व फारी आपको समचाहिए तो आप अपनी assignment बनाईए उस में variable change किजिए और change करने के बाद आप इसको submit करवा सकते हैं और यह मौफिन भाई का channel youtube.com slash vff for you और मौफिन भाई की website vufff.com देखते रहिए और मौफिन भाई को दौाओं में याद रखिए thank you very much दोस्तों अलाहाफिए